दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं TokyoOlympics में silvermedal जीतने वाले भारतीय पहलवान Ravi Kumar Dahiya के बारे में। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। वीडियो को आप कर दीजिए Ravi Kumar Dahiya के लिए एक लाइक। और दोस्तों, ये रियल हीरो है हमारे देश के, तो एक लाइक तो बनता है दोस्तों। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, रवि दहिया सत्तावन किलोग्राम फ्री स्टाइल इवेंट में भारत का प्रतिनिधित्व किया है इन्होंने। रवि दहिया अब तक कई अंतर्राष्ट्रीय मेडल अपने नाम कर चुके हैं। इसके अलावा रवि दहिया ने सत्तावन किलोग्राम फ्री स्टाइल इवेंट में भी भारत की ओर से TokyoOlympics 2020 के लिए भी क्वालिफाई इन्होंने किया था और silvermedal जीता है इन्होंने। तो आइए वीडियो जल्दी से स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, Ravi Kumar Dahiya का जन्म 12 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तानवे को हरियाणा के सोनीपत जिले के नारी गांव में इनका जन्म हुआ था। दोस्तों, रवि दहिया के पिता का नाम राकेश दहिया है और रवि दहिया का जन्म एक गरीब परिवार में हुआ था। दोस्तों, इनके पिता एक किसान थे, लेकिन उनके पास खुद की कोई भी एक ज़मीन भी नहीं थी, एक बीघा भी इनके पास ज़मीन नहीं थी। वो दूसरों के खेतों को किराए पर लेकर खेती करते थे। दोस्तों, रवि दहिया जिस क्षेत्र से आते हैं वहीं से फोगाट बहनें भी आती है, बजरंग पुनिया भी आते हैं, वहीं से योगेश्वर दत्त जैसे दिग्गज रेसलर भी वहीं से आते हैं। रवि दहिया भी wrestling करना चाहते थे, लेकिन उनके परिवार की आर्थिक स्थिति इतनी अच्छी नहीं थी। दोस्तों, इसके बावजूद रवि दहिया के परिजनों ने उनका रेसलर बनने में पूरा सपोर्ट भी किया है। दोस्तों, रवि दहिया ने पूरे देश में कुश्ती के स्कूल के तौर पर पहचाने जाने वाले दिल्ली के छत्रसाल स्टेडियम में wrestling की ट्रेनिंग भी ली है। यहाँ रवि दहिया ने सुशील कुमार और योगेश्वर दत्त दिग्गज खिलाड़ियों को खेलते हुए देखा है। छत्रसाल स्टेडियम में wrestling की ट्रेनिंग लेकर रवि दहिया एक अंतर्राष्ट्रीय पहलवान भी बने। सतपाल सिंह और वीरेंद्र कुमार रवि दहिया के कोच भी हैं। दोस्तों, Ravi Kumar Dahiya ने साल 2015 में जूनियर वर्ल्ड चैंपियनशिप में silvermedal भी जीता है इन्होंने। साल 2017 में हुई सीनियर नेशनल्स गेम्स में रवि दहिया ने शानदार प्रदर्शन किया और सेमीफाइनल में पहुंचे, लेकिन चोट के कारण उन्हें बाहर होना पड़ा। रवि दहिया ने वर्ल्ड चैंपियनशिप में एशियन चैंपियन रीजा अत्री नागारची को हराकर कांस्य पदक अपने नाम किया था। साल 2018 में रवि दहिया ने अंडर 23 वर्ल्ड चैंपियनशिप में सिल्वर पदक अपने नाम किया। साल 2021 में रवि दहिया ने TokyoOlympics 2020 में रजत मेडल अपने नाम किया। Ravi Kumar Dahiya एक ऐसे खिलाड़ी हैं जो हमेशा अपने खेल को लेकर ही सुर्खियों में बने रहते हैं और सोशल मीडिया पर काफ़ी पॉपुलर हैं। दोस्तों, Ravi Kumar Dahiya की ये struggle story biography आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और ये हमारे रियल हीरो है दोस्तों, इसके लिए एक लाइक तो बनता है ज़रूर, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना, क्योंकि हम ऐसे ही वीडियो, इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए नए नए वीडियो लाते रहते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।